Hello friends, welcome to our channel. इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे RRB NTPC Salary जो है आफ्टर 7th pay commission. तो अगर आप railway, एनटीपीसी ग्रुप डी या Railway की किसी भी गवर्नमेंट एग्जाम की तैयारी करते हैं तो आपके लिए ये वीडियो काफ़ी हेल्पफुल होने वाला है और आपको इससे काफ़ी मोटिवेट भी मिलने वाला है। चलिए तो स्टार्ट करते हैं। देखिए, इसमें हम लोग आज इसमें पांच पोस्ट के, जैसे junior clerk cum typist, second हो गया accounts cum clerk cum typist, third हो गया जूनियर टाइम कीपर, उसके बाद हो गया ट्रेन क्लर्क, उसके बाद हो गया क्लर्क, कमर्शियल टिकट क्लर्क। ये जो हो गया टोटल छः पोस्ट का या फिर पांच पोस्ट का आज हम लोग डिस्कस करेंगे कि उसका Salary क्या है आफ्टर 7th pay commission. चलिए, और इसके साथ साथ हम लोग इसमें Salary के साथ साथ इसमें क्या क्या अलाउंस भी मिलते हैं उसको भी अनाउंस करेंगे, जैसे कि डीएनएस अलाउंस, इसी को कहते हैं DA. उसके बाद हो गया HRA house rent allowance, HRA। उसके बाद हो गया ट्रांसपोर्ट अलाउंस, उसके बाद पेंशन स्कीम, मेडिकल क्या क्या बेनिफिट है, उसके बाद अदर स्पेशल अलाउंस। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहले इसमें देख लीजिए, जैसे जूनियर क्लर्क कम टाइपिस्ट, ये लेवल टू के अंतर्गत आता है। जूनियर क्लर्क कम टाइपिस्ट, इसका जो इनिशियल पे है, मतलब कि जो इसका बेसिक पे है वो है उन्नीस हज़ार नौ सौ। किसका है? Junior clerk cum typist post का, जो कि एनटीपीसी के थ्रू है। इसको डिटेल से देखते हैं। देखिए, salary for junior clerk cum typist, salary के बाद इसमें क्या क्या अलाउंस है उसको भी देख लेते हैं। देखिए, पहला है बेसिक पे जो है आपका उन्नीस हज़ार नौ सौ है। उसके बाद में है आपको ग्रेड पे हो जाएगा अट्ठाईस सौ। उसके बाद DA है जो करेंटली अभी बारह परसेंट फ्रॉम बेसिक पे से है, जो कि बनता है दो हज़ार तीन सौ अट्ठासी। उसके बाद ट्रैवल अलाउंस जो है वो फिक्स्ड है करेंटली दो हज़ार सोलह रुपये, ये सब रुपीज़ में है। और HRA है जो है वन फाइव नाइन टू, जो यहाँ पे है टोटल बनता है, टोटल बन रहा है अट्ठाईस हज़ार छः सौ छियानवे रुपये, अट्ठाईस हज़ार छः सौ छियानवे रुपये। ये जो है देखिए, ये इसका जूनियर क्लर्क कम टाइपिस्ट का टोटल बन रहा है अट्ठाईस हज़ार छः सौ छियानवे रुपये। इसके बाद अगर आप सिटी पे भी अंतर पड़ता है, अगर आप सिटी एक्स में हैं तो आप इसमें चार से पाँच हज़ार ऐड कर सकते हैं, सिटी वाई में है तो दो से तीन, और सिटी जेड में है तो आपका इतना मिनिमम आपका रहेगा अट्ठाईस हज़ार छः सौ छियानवे। नेक्स्ट पोस्ट हम लोग देखते हैं। नेक्स्ट है हमारा अगला पोस्ट है अकाउंट्स क्लर्क कम टाइपिस्ट। ये जो आता है लेवल टू के अंतर्गत आता है और इसका जो बेसिक पे है इसका भी सेम है उन्नीस हज़ार नौ सौ। इसको हम लोग डिटेल से देखते हैं। देखिए, जूनियर ये जो है किसका हम लोग डिस्कस किए थे, ये है अकाउंट्स क्लर्क कम टाइपिस्ट का, ये हो गया जूनियर क्लर्क। नेक्स्ट देखते हैं ट्रेन क्लर्क का है, उसके बाद है यहाँ पे, अच्छा यही है, देखिए अकाउंट्स क्लर्क कम टाइपिस्ट। ठीक है, इसका देखिए डिटेल से, इसका बेसिक पे कितना है, बेसिक पे यहाँ पे दिया है उन्नीस हज़ार नौ सौ, उसके बाद ग्रेड पे है अट्ठाईस सौ, DA है इसमें बारह परसेंट होता है बेसिक पे का, जो कि है दो हज़ार DA है इसमें दो हज़ार तीन सौ अट्ठासी, उसके बाद है ट्रैवल अलाउंस है TA है दो हज़ार सोलह और HRA है पंद्रह सौ बानवे रुपया। टोटल जब कर देते हैं तो ये भी आता है अट्ठाईस हज़ार छः सौ छियानवे रुपया। ये भी आ गया आपका अट्ठाईस हज़ार छः सौ छियानवे। इसमें भी सेम प्रोसेस है, अगर एक्स सिटी है तो चार से पाँच हज़ार जोड़ दीजिए, वाई है तो इसमें वाई सिटी है तो इसमें दो हज़ार, और अगर जेड है तो जेड के लिए मिनिमम आपका अट्ठाईस हज़ार छः सौ छियानवे रुपया कन्फर्म होगा ही होगा। नेक्स्ट है, हम लोग नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट है हमारा जूनियर टाइम कीपर, जो कि लेवल टू के अंतर्गत आता है और इसका इनिशियल पे कितना है तो उन्नीस हज़ार नौ सौ जूनियर टाइम कीपर का। इसको हम लोग डिटेल से देखते हैं। देखिए RRB NTPC salary for junior time keeper, क्या क्या अलाउंस है इसके साथ। इसका बेसिक पे है उन्नीस हज़ार नौ सौ, ग्रेड पे है सेम अट्ठाईस सौ, DA है यहाँ पे दो हज़ार तीन सौ अट्ठासी और ट्रैवल अलाउंस है जो कि है दो हज़ार सोलह और HRA है minimum eight percent of basic pay होता है जो कि हो गया पंद्रह सौ बानवे। टोटल जब सभी को ऐड कर देंगे तो कितना आएगा, अट्ठाईस हज़ार छः सौ छियानवे रुपये आ जाएगा। और इसमें भी सेम प्रोसेस है, एक्स सिटी है तो जोड़ लीजिए पाँच हज़ार, एक बार मैं लिख ही देता हूँ यहाँ पे ऐड कर लीजिएगा। एक्स सिटी है तो पाँच हज़ार कम से कम इसमें ऐड कर लीजिए, अगर वाई सिटी है तो तीन हज़ार ऐड कर लीजिए, और अगर जेड है तो मिनिमम आपका इतना रहेगा ही अट्ठाईस हज़ार छः सौ छियानवे। नेक्स्ट है, अगला पोस्ट है हमारा, देखिए नेक्स्ट है ट्रेन क्लर्क का, जो कि आता है लेवल टू के अंतर्गत आता है और इसका जो है इनिशियल पे जो कि बेसिक पे कितना है उन्नीस हज़ार नौ सौ इसका भी है ट्रेन क्लर्क का। देखिए salary for train clerk, basic pay उन्नीस हज़ार नौ सौ, ग्रेड पे है अट्ठाईस सौ, DA है इसमें जो कि करेंटली बारह परसेंट ऑफ बेसिक पे होता है तो होता है दो हज़ार तीन सौ अट्ठासी, TA है यहाँ पे ट्रैवल अलाउंस है दो हज़ार सोलह और HRA है पंद्रह सौ बानवे। टोटल ये भी होता है अट्ठाईस हज़ार छः सौ छियानवे। सेम इसमें भी है, एक्स सिटी में जोड़ दीजिए, फिर वाई सिटी में अपना, फिर जेड सिटी है तो मिनिमम अट्ठाईस हज़ार छः सौ छियानवे हो जाएगा। देखिए हम लोग इसमें नेक्स्ट है हमारा कमर्शियल कम टिकट क्लर्क, ये जो आता है ये लेवल थ्री के अंतर्गत आता है। इसका बेसिक पे देखिए ज़्यादा है, कितना है इक्कीस हज़ार सात सौ इसका बेसिक पे है। इसको हम लोग कंप्लीट डिटेल से देखेंगे। उससे पहले आप लोगों के लिए अपडेट है कि अगर आप Railway का या किसी भी गवर्नमेंट एग्जाम के लिए तैयारी करते हैं या फिर railway एनटीपीसी ग्रुप डी, तो हमारे चैनल पर है, प्लेलिस्ट को जाकर चेक कीजिए साइंस जी के फिजिक्स करके, इसके अंदर आपको मिलेगा और विद्युत धारा का जो कि इलेक्ट्रिक करंट का है, 180 प्लस MCQ क्वेश्चन जो है एक ही जगह मिल जाएगा आपको। प्लेलिस्ट को जाकर चेक कीजिए, साइंस जीके फिजिक्स, साथ में आपको PDF जो है, PDF भी आपको वहाँ पे फ्री में मिलेगा, कोई कॉस्ट नहीं लगेगा PDF के लिए, और एक ही जगह में। तो अगर आप इसको एक साथ कवर करते हैं 180 प्लस क्वेश्चन को, तो आपका वहाँ से एक भी क्वेश्चन नहीं छूटने वाला है। उसी प्रकार से चुंबक चैप्टर का जो है, मैग्नेटिज्म चैप्टर का भी 40 प्लस MCQ क्वेश्चंस अवेलेबल है। और ये सब जो क्वेश्चन है ये N C E R T और previous years question जैसे कि Railway, SSC जितने भी गवर्नमेंट एग्जाम हो गए उसी के बेस्ड पे ये क्वेश्चन है। साथ में PDF भी अवेलेबल है। नेक्स्ट है उष्मा और ताप के भी 200 प्लस MCQ क्वेश्चंस अवेलेबल है, PDF भी अवेलेबल है फ्री में। उसके बाद है साउंड वेव चैप्टर का भी है 100 प्लस MCQ क्वेश्चंस अवेलेबल है ध्वनि तरंग के। उसके बाद है गुरुत्वाकर्षण चैप्टर का 100 प्लस MCQ क्वेश्चंस अवेलेबल है, इसलिए आप प्लेलिस्ट को जाकर चेक कीजिए, आपको कहीं भी भटकना नहीं पड़ेगा। उसके बाद है न्यूटन्स की गति के नियम, न्यूटन्स की गति के नियम, Newton's law of motion के ऊपर 110 प्लस MCQ क्वेश्चंस जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है वो अवेलेबल है। उसके बाद है कार्य, ऊर्जा एवं शक्ति के ऊपर, Work पावर एनर्जी के ऊपर 90 plus MCQ questions important question available है। उसके बाद मात्रक एवं विमाएं यूनिट एंड डायमेंशन की 100 प्लस क्वेश्चन MCQ क्वेश्चंस अवेलेबल है, वीडियो भी और साथ में FREE PDF भी अवेलेबल है। तो आपको ये चीज़ काफ़ी हेल्पफुल आने वाले हैं आपके लिए। चलिए अब हम लोग का जो टॉपिक बच गया, अब हम लोग उसको बस डिस्कस कर लेते हैं कि salary of senior clerk cum typist, ticket clerk का कितना है, senior commercial cum ticket clerk का हम लोग इसको विस्तार से देखेंगे कि Salary क्या क्या है, उसके साथ साथ DA कितना है। देखिए बेसिक पे है इसका, बेसिक पे हो गया उनतीस सौ, उनतीस हजार दो सौ, सीनियर कमर्शियल कम टाइपिस्ट का है ये। और हम लोग यहाँ पे अभी डिस्कस किए थे, अच्छा हाँ, ये हम लोग सीनियर का बात कर रहे हैं, ये वाला देखिए सीनियर 9 नंबर जो है senior commercial cum ticket clerk का हम लोग अभी डिस्कस कर रहे हैं। चलिए इसका देख लेते हैं क्या है। देखिए क्या है, बेसिक पे है, देखिए इसका बहुत ज़्यादा है उनतीस हज़ार दो सौ, ग्रेड पे है बयालीस सौ, DA है जो कि बारह परसेंट पैंतीस सौ चार, TA है यहाँ पे दो हज़ार सोलह और HRA है यहाँ पे दो हज़ार तीन सौ छत्तीस। टोटल कितना हो जाता है देखिए, इसको जब रुपीज़ में कन्वर्ट करेंगे तो टोटल आ जाएगा इकतालीस हज़ार दो सौ छप्पन रुपया। इसमें भी अगर सी टी एक्स है तो पाँच हज़ार ऐड कर लीजिए, और अगर सी टी वाई है तो इसमें तीन हज़ार ऐड कर लीजिए, और सी टी जेड है तो मिनिमम आपका इकतालीस हज़ार दो सौ छप्पन रुपया। आशा करते हैं कि ये वीडियो से आपको काफ़ी मोटिवेट मिला होगा। तो अगर आप किसी भी गवर्नमेंट एग्जाम की तैयारी करते हैं तो हमसे जुड़िए और हमारा जो चैनल है आप उसको लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कर दीजिए। मिलते हैं अगले वीडियो में, धन्यवाद।